आपने टाइल्स लगाई है दो बई दो 32 32 चार दो या एनी साइज जो भी साइज रहती है वो तो आपके दिमाग में एक भी रहता है कि इसकी स्काटिंग क्या लगाए या बॉडर पट्टी क्या लगाए अभूमन रहता है कलर कॉंबिनेशन के साथ सेटिंग करना पड़ता ह तो आपके मन में रहता है कि जैसे आपने वाइट टाइल्स लगाए तो इसके उपर स्काटिंग किस कलर की लगाए जाए तो अच्छी रहेगी कौन सी क्वैलेटी की लगाए जाए तो आज इसी पर बात करेंगे नमस्कार दोस्तों में हम राज मेनर्या मेरे यूटीब चै परती इस तरह के वीडियो आते रहते हैं, बात करेंगे आज 4 इंच इस काटिंग के उपर, तो देख सकते हैं आप इस काटिंग में बहुत से कलर आपको अवेलेवल मिलते हैं, देख सकते हैं आप यह ग्रीन साइज की बात करें, तो 4 इंच में चोड़ाई और 2 फिट की बोड़ी भी आता है और विट्रिपैट भी आता है, तो यह विट्रिपैट की 4 इंच की कटी हुई, यह ग्रीन है, इसमें आपको कलर में यह वाइड भी, अगर आपने बलेक टाइल्स लगाई तो वाइड लगा सकते हैं, देख सकते हैं आप यह डीजाइन में, इसमें बह गला कलर, बहुत से कलर आपको इस टाइल्स में मिल जाएंगे, ब्राउं, रेड, प्लेक, येलो, इस प्ला के, प्लेन ब्लेक, जो सबसे ज़्यादा टाइल्स से चलती है, वो प्लेन ब्लेक, देख सकते हैं, प्लेन ब्लेक, देख सकते हैं, प्लेन ब्लेक, देख सकते हैं, रहता है रेट की बात करें तो दस रुपए तक चलती है दस रुपए से पंदर रुपए ते की रेंज में आपको उसानी से किसी भी मार्केट में मिल जाएगी यह तो टाइल्स की बात हुई कोटा स्टॉन में आप देख सकते हैं साइज तो जो टाइल्स में है वही साइज इसे में भी है पॉलिश की हुई है पीच्छे से आप देख सकते हैं यह रेंज की बात करें तो 20 रुपए रेंणिंग फिट से कोटा का उपर एक और लगती है वह लगती है डरनाइट के 25 रुपए रेंणिंग फिट 50 रुपए के एक पीस मिलता है मार्केट में किसी भी शोपपर आसानी से उप्लब्द मिल जाएगा तो यह एस कटिंग के बारे में बताया वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक करें धन्यवाद